Hello everyone, I am doctor Sarika और आज जो हम बात करेंगे, जो हमने प्रीवियस वीडियो में लास्ट हमारी स्लाइड थी Methods Of Contraception की, जो हमने सिर्फ उसके नाम देखे थे, आज हम उन सारे मेथड्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या-क्या मेथड्स थे contraception के। देखो यहाँ पे बहुत सारे मेथड्स हैं, कुछ नेचुरल है और कुछ आर्टिफिशियल है। बर्थ को कैसे कंट्रोल किया जाए उसके लिए ये सारे मेथड्स दिए गए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपका जो पहला मेथड है वो है नेचुरल मेथड। उसके बाद ये जितने भी मेथड्स दिए हुए हैं, barrier methods, IUDs, oral contraceptive, injectable and implants और Surgical Methods, ये सारे मेथड्स आपके आर्टिफिशियल में आते हैं। ठीक है, ये आपका नेचुरल है, बाकी सारे आपके आर्टिफिशियल मेथड है। अब ये मेथड्स कब आए, कैसे आए, इनको हम डिटेल में स्टडी करेंगे। अगर हम बात करें नेचुरल और ट्रेडिशनल मेथड्स की, सी पहले के ज़माने में बर्थ को कंट्रोल करना थोड़ा डिफ़िकल्ट था क्योंकि लोगों को मालूम ही नहीं था, इस बारे में कोई नॉलेज ही नहीं थी। तो एक सबसे जो, अ, कॉमन मेथड था वो ट्रेडिशनल मेथड था, जो हमारा नेचुरल मेथड है। उसके बाद धीरे-धीरे साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया, इन्वेंट किया कि किस तरीके से हम बर्थ को कंट्रोल कर सकते हैं, कौन-कौन से मेथड से कर सकते हैं और कौन सा मेथड कितना इफ़ेक्टिव है। ठीक है, तो ये जो मेथड्स आप देख रहे हो आर्टिफिशियल मेथड्स में, ये एक-एक करके इनमें भी बहुत सारे मॉडिफिकेशन किए गए। जैसे आप आगे जब पढ़ोगे Barrier Methods में तो कुछ और कैटेगरीज हैं, intra uterine device की है और oral contraceptives की है। तो ये डे बाय डे मॉडिफाई होने लगा कि कौन से कैसे इफेक्टिव होंगे आपके पास। ठीक है, तो नेक्स्ट हम फर्स्ट बात करते हैं नेचुरल और ट्रेडिशनल मेथड की। नेचुरल और ट्रेडिशनल मेथड क्या होता है? Basically it works on the principle of avoiding the chance of sperm and egg meeting. Yes, अगर हम स्पर्म और एग को मीट करने से ही रोक दें, मतलब उनकी मीटिंग ही ना हो, तो आपका बर्थ कंट्रोल हो सकता है, राइट? क्योंकि फर्टिलाइजेशन ही नहीं होगा अगर दोनों मीट नहीं करेंगे तो। सिंपली बर्थ कंट्रोल का ये नेचुरल मेथड है। अब नेचुरल मेथड में हम पहला बात करते हैं पीरियोडिक एब्स्टिनेंस। पीरियोडिक एब्स्टिनेंस क्या होता है? इस मेथड में the couple avoid coitus between 10th and 17th day of the menstrual cycle because during this period the chances of ovulation is maximum.
जब फीमेल का मेंस्ट्रुएशन पीरियड चलता है तो अगर उस, उसका जो टेंथ और between tenth and seventeenth day की बात करें तो इस पीरियड में ओव्यूलेशन जो होता है वो मैक्सिमम होता है। Therefore abstaining from coitus decrease the chances of pregnancy. ठीक है, नेक्स्ट आपका नेचुरल मेथड में है कोइटस इंटरप्टस, जिसको हम विड्रॉल भी बोलते हैं। अब इस मेथड में क्या होता है? In this method the male withdraw the penis from the vagina during coitus just before ejaculation. Therefore, he prevent the release of semen and thus he prevent insemination. ठीक है, थर्ड आपका नेचुरल मेथड का है लैक्टेशनल एमेनोरिया। अब लैक्टेशनल एमेनोरिया क्या होता है? This is the period of the absence of menstruation during the period of lactation. आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो लैक्टेशन क्या होता है थर्ड Chapter में। ठीक है, लैक्टेशन के टाइम पे मेंस्ट्रुएशन नहीं होता फीमेल्स में। ठीक है, तो अब ये बिलीव किया जाता है कि in the absence of menstruation और during this period there is no ovulation. Ovulation नहीं होगा तो चांसेस कम हो जाएंगे। However, this method is effective only up to six months after parturition during the period of intense lactation. जो ये वाला आपका लैक्टेशन का पीरियड होता है ये सिक्स मंथ्स के लिए होता है। That means सिर्फ इफेक्टिव रहेगा आपका सिक्स मंथ्स के लिए। ठीक है, क्योंकि उसमें इंटेंस लैक्टेशन होता है फीमेल की बॉडी में, राइट। तो ये जो थे आपके तीन मेथड, ये नेचुरल मेथड्स थे जो पहले के टाइम पे इंडिया में यूज़ किया जाता था। इनफैक्ट कंट्री में हमारे ये तीनों मेथड सबसे ज़्यादा पॉपुलर थे। बट इन तीनों के अलावा फिर टाइम बाय टाइम जैसे ही टाइम पास हुआ कुछ आर्टिफिशियल मेथड्स भी लेकर आए हमारे साइंटिस्ट बर्थ को कंट्रोल करने के लिए। सो आर्टिफिशियल मेथड्स की अगर हम बात करें तो उसमें सबसे पहला है आपका बैरियर मेथड। बैरियर मेथड क्या होता है? इसमें क्या करते हैं, sperms and ovum are physically prevented from meeting with the help of barriers. ठीक है, नेचुरल में भी वही चीज़ है, जब आप स्पर्म और ओवम को मिलने ही नहीं दोगे तो फर्टिलाइजेशन ही नहीं होगा, राइट। तो अब बैरियर की हेल्प से कैसे बर्थ कंट्रोल किया गया, उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कॉन्डम्स की। आपको मालूम है बहुत पॉपुलर है आज के टाइम पे, सबसे ज़्यादा जो कॉमन मेथड है बर्थ कंट्रोल का वो कॉन्डम्स ही है। अब कॉन्डम्स में मेल और फीमेल दोनों का होता है, राइट। अब कॉन्डम्स होते क्या हैं? It is made up of made of thin rubber और latex sheet that cover penis in male and cervix in female. ठीक है, मेल और फीमेल दोनों हैं और दोनों ही कॉन्डम्स आपके डिस्पोजेबल होते हैं। ठीक है, अब क्या यूज़ है इसका? As use of condoms prevent the contact of genital tract, it is also help in preventing STD. Last previous video में हमने ये पढ़ा है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज। ठीक है, तो ये कॉन्डम्स की बात है। अब अगर मैं मेल और फीमेल की बात करूँ तो हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो कॉमन है वो मेल कॉन्डम्स है। देखो फीमेल कॉन्डम्स को ना इंसर्ट करने में बहुत प्रॉब्लम होती है और उसका फेलर, जो चांसेस ऑफ फेलर होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए मैक्सिमम यही यूज़ किया जाता है। पहले के टाइम पे इनफैक्ट अभी भी मुझे लगता है कि बहुत से एरियाज़ में इनके बारे में पता ही नहीं है, मतलब लोग यूज़ ही नहीं करते हैं, उनको मालूम ही नहीं है कि ये सब चीज़ें हैं भी। और इनफैक्ट गवर्नमेंट ने फ्री में, आपने सुना होगा निरोध के नाम से कॉन्डम्स आते थे जो फ्री में गवर्नमेंट देती थी, ठीक है, लेकिन अभी भी बहुत लोगों को इसके बारे में मालूम ही नहीं है। अच्छा, कॉन्डम्स के अलावा कुछ और Barrier Methods हैं जो है आपका एक रीयूजेबल बैरियर्स। अब इसकी अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो जैसे आपके सर्वाइकल कैप्स है, वॉल्स है और डायफ्राम्स है, ये सारे, अ, इसमें यूज़ किए जाते हैं। इसमें क्या होता है कि they are inserted into the female cervix during coitus to prevent the entry of sperms. अब जैसे कॉन्डम की हमने बात करी, आज के टाइम पे क्या होता है कि साइंटिस्ट ने इसको और इम्प्रूव करने के लिए एक केमिकल की, स्पर्मिसाइडल की एक लेयर भी इसके ऊपर लगाई जाती है जिससे केमिकल रिलीज होते हैं सो that जो, अ, स्पर्म्स की मोटिलिटी है वो डिक्रीज हो जाए और स्पर्म का जो लाइफ स्पैन है वो कम हो जाए। ठीक है, तो ये था आपका बैरियर मेथड। कुछ पिक्चर है कॉन्डम की, वो आप देख लो। ये जो है आपका, ये मेल कॉन्डम है और ये आपका फीमेल कॉन्डम है। अब जो मैंने स्पर्मिसाइडल की बात की आपसे, वो यही होता है कि कॉन्डम्स के चारों तरफ एक लेयर और केमिकल की चढ़ा देते हैं जो आपके स्पर्म की मोटिलिटी को कम कर देती है। ठीक है, तो नेक्स्ट हम मेथड की बात करते हैं। नेक्स्ट आपका मेथड है intrauterine device. Now these devices are inserted into the uterus by doctors or expert nurses through the vagina. ठीक है, अब इसमें भी तीन हैं आपके टाइप्स। फर्स्ट है आपका नॉन मेडिकेटेड intrauterine devices. अब नॉन मेडिकेटेड क्या है, आप इसको ऐसे लो कि जनरेशन टू जनरेशन ये मॉडिफाई हुआ और चेंजेस हुए इसमें। जब पहली जनरेशन में जब इंट्रा यूटेराइन डिवाइस आया तो नॉन मेडिकेटेड इंट्रा यूटेराइन डिवाइस आया, जो बहुत सिंपल था, प्लास्टिक का बना हुआ था। अगर हम यूट्रस की बात करें तो एक सिंपल एक चीज़, एक प्लास्टिक की स्ट्रक्चर बना के यूट्रस में इंसर्ट कर दिया जाता था फीमेल्स में, ठीक है। अब अगर मैं इसकी बात करूँ नॉन मेडिकेटेड की, तो ये क्या करता है, it increase phagocytosis of sperm, means ingestion of sperms, ठीक है। इसका एग्जाम्पल आपके पास है नॉन मेडिकेटेड का। अगर नॉन मेडिकेटेड इंट्रायूटेराइन डिवाइस की बात करूँ तो इसका एक एग्जाम्पल है लिप्स लूप, ठीक है। तो ये एक इंट्रायूटेराइन डिवाइस है जो पहले यूज़ की जाती थी। उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन में उसको और मॉडिफाई किया और इफेक्टिव बनाया, तो हमारे पास क्या आया, कॉपर रिलीजिंग इंट्रायूटेराइन डिवाइसेस। अब कॉपर रिलीजिंग में आपके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। आपका कॉपर टी है, कॉपर सेवन है और मल्टी लोड 375 है। इसमें क्या हुआ कि जैसे कॉपर टी आप समझो, कॉपर का बना हुआ टी शेप का, तो वो यूट्रस में इंसर्ट कर दिया जाता था टी शेप का। अब इस टी शेप में क्या है, क्या होता था कि जो कॉपर था आपका वो कॉइल फॉर्म में इस तरीके से कॉपर वायर्स इसमें कॉइल्ड होती थी, ठीक है। जो क्या करती थी, वो स्पर्म की मोटिलिटी को डिक्रीज करती थी। अगर मैं सेवन की बात करूं तो सेवन इस तरीके से, ये सेवन कॉपर टी। अच्छा, इनमें भी ना बहुत सारे कोड होते हैं, जैसे कॉपर टी थ्री एट्टी होता है, कॉपर टी टू फोर्टी होता है। तो ये इसका अपना ही एक कोड होता था। उसका मतलब कि जो ये वायर, कॉपर की वायर जो है, ये जो कॉइल्ड है, ये कितने लेयर में कॉइल्ड है या कितनी इसमें स्पाइरल आ रही है, तो इस तरीके से ये कोड के अकॉर्डिंग होता था। अच्छा, ये क्या करता था कि यहाँ से आपके कॉपर आयन रिलीज करता था बॉडी के अंदर, जो हमारी स्पर्म की मोटिलिटी को डिक्रीज करने में हेल्प करता था। ऐसे ही सेवन वर्क करता था और मल्टी लोड 375। ये कुछ एग्जाम्पल है आपके कॉपर रिलीजिंग इंट्रायूटेराइन डिवाइस के। उसके बाद थर्ड जनरेशन में और मॉडिफिकेशन हुआ। तब क्या आए, ये जो हार्मोन्स लिखा है, बेसिकली ऐसे इंट्रायूटेराइन डिवाइसेस को बनाया गया जो हार्मोन्स को रिलीज करते थे। अब वो हार्मोन्स क्या-क्या थे, जैसे आपका एक था प्रोजेस्टासर्ट, ठीक है, एक इसका बहुत कॉमन और पॉपुलर एग्जाम्पल है L N G twenty. L N G की फुल फॉर्म है लीवोनॉर्जेस्ट्रॉल ट्वेंटी, लीवोनॉर्जेस्ट्रॉल ट्वेंटी। अब ये ट्वेंटी क्या इंडिकेट कर रहा है? ट्वेंटी मीन्स जो उसकी कॉन्सेंट्रेशन है उस हार्मोन की हमारी बॉडी के अंदर जब इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस इंसर्ट किए जाते हैं, तो अगर मैं थर्ड जनरेशन की बात करूं कि ऐसे डिवाइसेस जो हमारी बॉडी में हार्मोन रिलीज करते थे, उसमें ये ट्वेंटी रिप्रेजेंट करता है कि ट्वेंटी माइक्रोग्राम पर डे। और भी बहुत सारे इसके कोड्स आते हैं। दैट मीन्स एक दिन में वो ट्वेंटी माइक्रोग्राम जो क्वांटिटी है वो रिलीज़ करता है, जो हमारे स्पर्म की मोटिलिटी कम करता है और उसके लाइफ स्पैन को बहुत कम कर देता है। नाउ ये जो मेथड है it actually make the uterine unsuitable for implantation, which is also make the cervix hostile to sperms. मतलब कि ये क्या करता है कि ये सपोज कि स्पर्म और एग मिल भी गए, फर्टिलाइज्ड हो भी गए, बट ये जो यूटरस, ये जो यूटेराइन वॉल है इसको इतना वीक बना देता है कि इम्प्लांटेशन होता ही नहीं है, इम्प्लांटेशन ही नहीं होने देता, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ठीक है, नाउ ये जो इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस है, these devices are ideal contraceptive for the females for family planning and are among the most widely used method of contraception. सबसे ज़्यादा जो मेथड यूज़ किया जाता है, कॉमन होता है, वो इंट्रा यूटेराइन डिवाइस ही होता है। अच्छा, ये एक और पिक्चर है, ये एक्चुअली में कॉपर टी की पिक्चर है, मैंने आपको बताया था ना। तो जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि वो यूट्रस में इस शेप में इंसर्ट किया जाता है और कॉपर सेवन है वो इस तरीके से सेवन की शेप में। ठीक है, चलो नेक्स्ट हम मेथड की बात करते हैं, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड। बहुत से ऐड आते हैं, बहुत कॉमन है। इसमें होता क्या है, this method actually involves the oral administration of progestogens और प्रोजेस्टेरॉन और oestrogen combination in the form of pill. आपने मेंस्ट्रुअल साइकिल में सुना होगा, दो जो आपके हार्मोन सबसे ज़्यादा रिलीज होते हैं और जिसकी अमाउंट बहुत ज़्यादा वेरी करती है डे बाय डे, वो कौन से हैं? प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन्स। अब इस मेथड में क्या किया साइंटिस्ट ने कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन लिया, मींस प्रोजेस्टोजन्स इस कॉम्बिनेशन की फॉर्म में वो पिल लेकर आए। अब these are used by the females for 21 days starting within the first 5 days of the menstrual cycle. Then after a gap of 7 days, the cycle is repeated until the female wish to conceive. अब देखो, आपने इसके एग्जाम्पल्स देखे होंगे, बहुत टीवी में बहुत ऐड आते हैं। आपका सहेली है, अनवांटेड 72 है, ये क्या करता है? अब इन इसमें क्या किया गया, इसमें किया गया कि साइंटिस्ट ने सोचा कि हम ऐसे कॉम्बिनेशन बनाएं प्रोजेस्ट्रॉन का, प्रोजेस्टेरॉन और ओस्ट्रोजन को लेके, सो that जिस तरीके से मेंस्ट्रुअल साइकिल में, आपको याद होगा हमने जब मेंस्ट्रुअल साइकिल की आ, हमें टॉपिक में डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि किस तरीके से डे बाय डे प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन की जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज करती थी और वेरी करती थी। तो उन्होंने यही सोचा कि हम इसी तरीके से ऐसी पिल्स बनाते हैं जिसमें हर दिन का जो अमाउंट है इनके कॉम्बिनेशन को लेके वो वेरी करे। अब फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे पिक्चर्स देख रहे हो तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ठीक है, संडे, मंडे, ट्यूसडे। अब ये जो डे लिखे गए, इनफैक्ट कुछ पिल्स पे ना डे लिखा जाता है, day one, day two, day three, सारे डेज के अकॉर्डिंग। तो उसका मतलब क्या है कि जैसे डे वन पे आपका प्रोजेस्टेरॉन के लेवल जो है वो हाई है सपोजिटली, तो डे टू में उसका अमाउंट वेरी करेगा, ठीक है, डे थ्री में और वेरी करेगा। तो उन्होंने वेरिएशंस के अकॉर्डिंग कि किस तरीके से हमारी बॉडी में जब मेंस्ट्रुअल साइकिल में इन हार्मोन्स का अमाउंट वेरी करता था, उसी तरीके से उन्होंने यहाँ पे पिल्स भी डेवलप की, डिस्कवर की कि अगर ये डे वन पे लेना है फिर ये डे टू पे लेना है, तो इसी तरीके से। अब देखो यहाँ पे मार्क भी लगाए हुए हैं कि अगर आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो तो उसके बाद आपको सैटरडे के बाद संडे, मंडे, ट्यूसडे, ये इस तरीके से स्टार्ट करना है। वो यही रीज़न था कि आपको मालूम हो कि कौन से दिन पर कौन सी लेनी है, क्योंकि यहाँ पे हर एक टैबलेट का अमाउंट इनको लेके डिफरेंट है, वेरी कर रहा है, तो वो आपकी बॉडी में कौन से दिन पर कितना लेवल होना चाहिए उसी अकॉर्डिंगली ये पिल्स प्रिपेयर की गई। यहाँ पे भी है, देखो यहाँ पे इसको ज़्यादा शो नहीं हो रहा है, लेकिन Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ये जो लाइन है वीक वन की है, ये जो लाइन है वीक टू की है, ये जो लाइन है वीक थ्री की है। अब आप देख रहे हो यहाँ कलर चेंज हो रहा है, लास्ट डेज में वो आयरन के टैबलेट्स देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये वैरी करता है। अच्छा, पहले क्या था कि इन दोनों हार्मोन्स का जो, इन दोनों जो आपके हैं प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन्स, इनका अमाउंट ऑलमोस्ट रेशियो सिमिलर था। बट जब कुछ रिसर्च की गई इस चीज़ पे और पता चला कि जो एस्ट्रोजन है वो एक्चुअली फीमेल में ब्रेस्ट कैंसर कर देता है, तो फिर साइंटिस्ट ने फिर इस चीज़ पर रिसर्च की और फिर देखा कि क्यों ना हम प्रोजेस्टेरॉन का अमाउंट ज़्यादा रखें। और आगे आने वाले टाइम में उन्होंने ये भी किया कि ये जो पिल्स हैं ये सिर्फ प्रोजेस्टेरॉन की भी बने, ठीक है। तो उस अकॉर्डिंग बहुत सारे मॉडिफिकेशन हुए बर्थ कंट्रोल के लिए। नेक्स्ट, अच्छा इसमें एक और काम है, ये काम क्या करता है, these pill actually work by inhibiting ovulation and implantation as well as it alter the quality of cervix mucus to retard or prevent the entry of sperms, ठीक है। नेक्स्ट मेथड की हम बात करते हैं। नेक्स्ट है आपका Injectable And Implants. अब इंजेक्टेबल से कुछ थोड़ा समझ में आ रहा होगा, इंजेक्ट करना हमारी बॉडी में, इम्प्लांट करना। तो इसमें भी क्या यूज़ किया गया, प्रोजेस्टेरॉन, और इसमें भी आपका एक तो प्रोजेस्टेरॉन यूज़ किया गया और कॉम्बिनेशन यूज़ किया गया प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन्स का, ठीक है। अब ये जो आप पिक्चर देख रहे हो ये इम्प्लांट की पिक्चर है। इसमें क्या होता है कि आपका जो प्रोजेस्टेरॉन है और उसका जो कॉम्बिनेशन है, they are injected into the females, ठीक है, under the skin, and these, uh, such injectable and implants जो हैं they are functionally similar to pill but their effective period is very longer. मतलब कि अगर हम ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव से इसको कंपेयर करें तो इसका जो इफेक्टिव पीरियड था वो बहुत ज़्यादा है as compare to other pills, ठीक है। नेक्स्ट मेथड है आपका सर्जिकल मेथड। ये बहुत कॉमन मेथड है। अगर मैं इंडिया के रिस्पेक्ट पे बात करूँ तो सबसे ज़्यादा जो मेथड यूज़ किया जाता है वो सर्जिकल मेथड ही यूज़ किया जाता है। एक था आपका आर्टिफिशियल मेथड में जो Barrier Methods की हमने बात की थी जिसमें कॉन्डम्स का यूज़ किया जाता, या तो लोग वो ज़्यादा यूज़ करते हैं या फिर सर्जिकल मेथड यूज़ करते हैं। अब सर्जिकल मेथड्स है क्या? This method functions by blocking the transport of gametes and thus prevent conception. They are actually the terminal method of contraception, जिसको हम sterilization भी बोलते हैं। अब अगर मैं sterilization की इस मेथड की बात करूँ तो ये मेल और फीमेल दोनों के लिए होता है। Sterilization in males called as vasectomy.
ये आप देख रहे हो। और अगर फीमेल्स की बात करें तो sterilization in females is called tubectomy. अब क्योंकि इंडिया मेल डोमिनेटिंग है, ठीक है, तो ये तो चलता नहीं है, बट ये ज़रूर चलता है यहाँ पे, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, दोनों को आप समझो। वेसेक्टोमी में जो मेल वास डिफरेंस है उसको टाई कर देते हैं या उसको रिमूव कर देते हैं स्क्रोटम से। तो बेसिकली इसमें होता क्या है, vas deferens is tied up और remove through a small incision in the scrotum, right, उसे बोलते हैं वेसेक्टोमी। और अगर ट्यूबेक्टोमी की बात करूँ तो इसमें आपका जो फीमेल है उसका जो small part of fallopian tube, that part is tied up और remove through a small incision in the abdomen और वेजाइना। सो ये आपके मेथड्स हैं Surgical Methods के, and surgical methods they are highly effective in our country, ठीक है। तो यहाँ पे बात हुई आपके नेचुरल मेथड और artificial method of contraception. Next video में हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। Till then keep revising.